नमस्कार दोस्तों, मैं विजय और स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले bajaj कंपनी की तरफ से आने वाली Bajaj RE compact B S six phase two में कंपनी ने लॉन्च किए और इस ऑटो रिक्शा में कौन कौन से नए अपडेट या फीचर दिए गए, Engine Specifications क्या है, गाड़ी का Mileage वगैरह कितना होने वाला है और इस गाड़ी की ऑन रोड कीमत कितनी कितनी है, ऐसी सभी जानकारी जो है आज की इस वीडियो में हम हिंदी में देखने वाले। तो आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करके रखिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों आज का ये video Bajaj RE compact B S six phase two में कंपनी ने लॉन्च किया है और इस ऑटो रिक्शा के बारे में हम अभी इस वीडियो में सभी जानकारी देखने वाले। सबसे पहले आपको मैं इस ऑटो रिक्शा की की दिखा देता हूँ। कुछ इस प्रकार नई की जो आपको इस ऑटो रिक्शा में मिलती है और दो की यहाँ पर दी गई और bajaj की बैजिंग की के ऊपर आपको देखने को मिलती है। उसके बाद दोस्तों फ्रंट की तरफ चलते हैं तो फ्रंट का जो विंडशील्ड या ग्लास एरिया है काफ़ी बढ़िया साइज़ का दिया है ताकि गाड़ी चलाते समय विजिबिलिटी में कोई भी प्रॉब्लम आपको आने वाला नहीं है। सिंगल वाइपर जो आपको यहाँ पर मिलता है, इंडिकेटर जो है वो हेलोजन में दिए गए। उसके बाद दोस्तों नंबर प्लेट अगर लगानी हुई आपको तो आप नंबर प्लेट जो है गाड़ी की यहाँ लगा सकते हैं। सबसे पहला चेंज जो इस गाड़ी में लोगो का चेंज कर दिया है। पहले स्क्वायर शेप में लोगो आता था bajaj आरी का, अभी कुछ इस प्रकार डिज़ाइन में bajaj आरी का क्रोम में बैजिंग जो आपको देखने को मिलता है। हेडलाइट का सेटअप जो है आपको राउंड में हेलोजन हेडलैम्प मिलते, उनका थ्रो भी काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलता है। CNG का स्टिकर यहाँ पे मिलता है ताकि ये गाड़ी जो है पेट्रोल प्लस CNG होने की वजह से आपको CNG का स्टिकर यहाँ लगा हुआ देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो मडगार्ड या फेंडर है वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का आपको देखने को मिलता है और काफ़ी मजबूत भी है और मेटल में मडगार्ड जो आपको यहाँ मिलता है। उसके बाद दोस्तों टायर साइज देखा जाए इस ऑटो रिक्शा में तो आपको आठ इंच का टायर आगे और पीछे दोनों तरफ मिलता है। सस्पेंशन भी काफ़ी अच्छा है, hydraulic coil spring type damper type suspension भी आपको यहाँ पे फ्रंट में मिलता है और पीछे और आगे दोनों की तरफ ब्रेकिंग जो है आपको ड्रम ब्रेक का यूज जो है इस ऑटो रिक्शा में किया गया है। यहाँ पर आप मड फ्लैप भी देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार आपको फ्रंट का लुक देखने को मिलता है और साइड भी मिरर भी काफ़ी बढ़िया दिए गए और बड़े साइज़ के साइड मिरर साइड मिरर होने के बावजूद आपको गाड़ी चलाते समय पीछे की आने वाली गाड़ी काफ़ी अच्छी तरह देखने को मिलती है गाड़ी चलाते समय। उसके बाद गाड़ी का साइड लुक कुछ इस प्रकार देख सकते हैं। गाड़ी का जो डायमेंशन है, गाड़ी का जो टोटल लंबाई है वो छब्बीस सौ पैंतीस एम एम इतना है। टोटल विड्थ जो है वो तेरह सौ एम एम इतना है। टोटल हाइट इस ऑटो रिक्शा का सत्रह सौ एम एम है और गाड़ी का व्हील बेस जो है दो हज़ार एम एम इतना है। गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छा लगा, एक सौ सत्तर एम एम इतना गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है और गाड़ी का जो टोटल कर्व वेट है वो थ्री नाइन्टी एट के जी इतना है। और गाड़ी का साइड लुक ओवरऑल आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको मैनुअल किक स्टार्ट का ऑप्शन मिलता है, आप मैनुअली किक से भी गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो रूफ दिए गए वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का मिलता है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेफ्टी डोर भी दिए गए दोनों तरफ, एक ही सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू में काफ़ी अच्छी बात है। पेट्रोल का फ्यूल लीड जो आपको यहाँ पर मिलता है और मैं आपको ओपन करके भी आगे वीडियो में दिखाता हूँ। उसके पहले दोस्तों जो सीट का कंफर्ट है, रियर का सीट जो काफ़ी कंफर्टेबल है। दो तीन व्यक्ति जो है कंफर्टेबल आराम से इस ऑटो रिक्शा में बैठ के जर्नी जो है वो कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार स्पेस मिलता है, यहाँ पे आप अपना लगेज या सामान वगैरह भी रख सकते हैं। पीछे का एक विंडो टाइप में मिलता है ताकि गाड़ी रिवर्स लेते समय इसकी भी काफ़ी अच्छी मदद हो, हो सकती है। उसके बाद जो आगे का ड्राइवर सीट है उसमें बैक सपोर्ट भी मिलता है ताकि ड्राइवर को थकान वगैरह जो है वो महसूस न हो गाड़ी चलाते समय। सीट की क्वालिटी या कुशनिंग या सीट का जो मटेरियल है वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। आप इस सीट पे बैठकर कंफर्टेबल गाड़ी जो है वो चला सकते हैं और मैंने ये गाड़ी जो है चला कर देखी भी है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको पेट्रोल का फ्यूल लिड ओपन करना होगा तो कुछ आप इस प्रकार ओपन कर सकते हैं। मैं अभी आपको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे पेट्रोल का फ्यूल टैंक जो है वो दो लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है ताकि इमरजेंसी यूज़ में आप यूज़ कर सकते हैं और दो लीटर का पेट्रोल का फ्यूल टैंक आपको यहाँ देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों पीछे का जो टायर साइज़ है वो सेम दिया गया है, आठ इंच का टायर पीछे का भी मिलता है और ड्रम ब्रेक का यूज़ आगे और पीछे दोनों तरफ किया गया है। मड फ्लैप आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। गाड़ी का रियर का लुक भी काफ़ी बढ़िया है, मुझे रियर से ये ऑटो रिक्शा काफ़ी अच्छी लगती है। पीछे आपको एक विंडो टाइप भी मिलता है और पीछे का जो टेल लाइट का डिज़ाइन है वो सेम दिया गया है, हेलोजन टेल लैम्प मिलते हैं और उस उनका थ्रो वगैरह भी काफ़ी अच्छा देखने में। CNG का स्टिकर आपको यहाँ पे मिलेगा। एक बम्पर जो आपको येलो कलर में मिलता है जो कि जो कि सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद दोस्तों शोरूम की जो प्लेट है लक्ष्मी मोटर की बैजिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। गाड़ी की नंबर प्लेट लगाने हो तो आप यहाँ लगा सकते हैं। और पीछे का जो डोर है इंजन का वो भी काफ़ी बढ़िया और चेंज कर दिया गया है। और यहाँ पे ये लोगो जो है पहले के मुकाबले अभी चेंज कर दिया bajaj और आरी का क्रोम में बैजिंग आपको यहाँ देखने को मिलता है। अगर आपको इंजन देखना हो तो मैं कैसे आपको दिखा सकता हूँ वो भी अभी हम देखते हैं। दोस्तों इस गाड़ी का अगर आपको इंजन देखना होगा तो कुछ इस प्रकार आप देख सकते हैं। गाड़ी की की लगा के आप कुछ इस प्रकार इंजन जो है देखना हो तो इस प्रकार देख सकते हैं। इस गाड़ी में दोस्तों इंजन में ज़्यादा बदलाव नहीं किया गया है। Engine Specifications देखा जाए इस bajaj re compact का तो दो सौ छत्तीस पॉइंट दो cc का B S six phase two engine जो इस गाड़ी में दिया गया है, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है six point nine zero kilowatt चार हज़ार सात सौ पचास आर पी एम तक और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है सोलह पॉइंट अठारह न्यूटन मीटर इतना टॉर्क जनरेट करता है तीन हज़ार आर पी एम तक। और इंजन भी काफ़ी रिफाइंड दिया गया है और जो साइलेंसर का पाइप है वो भी उसका डिज़ाइन चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे आप स्टिकर भी देख सकते हैं, कॉम्पैक्ट बाई फ्यूल का स्टिकर आपको देखने को मिलेगा। सिंगल प्लग जो है आपको यहाँ पर मिलता है और B S six phase two engine जो है इस गाड़ी में कंपनी की तरफ से दिया गया है और इंजन भी काफ़ी रिफाइंड कर दिया गया है। गाड़ी का माइलेज भी आपको काफ़ी अच्छा मिल सकता है इस ऑटो रिक्शा के साथ। उसके बाद दोस्तों गाड़ी का इस साइड का लुक भी सेम दिया गया है। यहाँ पर भी आपको सेफ्टी डोर देखने को मिलता है। CNG का प्लेट जो है आपको कुछ इस प्रकार यहाँ दिया गया है और ये भी लॉकेबल सिस्टम के साथ आता है। यहाँ पे CNG की इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं और इसको अगर खोलना होगा तो कुछ इस प्रकार आप खोल सकते हैं। CNG का सिलेंडर इस ऑटो रिक्शा में चार किलो का CNG सिलेंडर आपको इस ऑटो रिक्शा में मिलता है, जो कि आपको माइलेज देखा जाए तो अराउंड एक किलो के एक किलो के CNG में आपको 40 से 45 किलोमीटर तक एक ऑटो रिक्शा जो है वो जा सकती है। और दोस्तों माइलेज जो है वो हर किसी को अलग-अलग भी मिल सकता है, आपके ऊपर डिपेंड रहता है आप गाड़ी जो है वो कैसे चलाते हो, उसके हिसाब से आपको माइलेज जो है अलग-अलग भी मिल सकती है। एक किलो के CNG में आपको 40 से 45 किलोमीटर तक ये ऑटो रिक्शा जा सकती है। अगर आपको CNG फिल कराना होगा तो इस नॉब को ओपन करके आप CNG गैस जो है यहाँ पर फिल कर सकते हो। और CNG का प्रेशर गेज जो है आपको कुछ इस प्रकार यहाँ पर देखने को मिलता है। CNG का सिलेंडर जो है वो रियर सीट के नीचे दिया गया है, जो कि सेफ्टी से काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद दोस्तों अब चलते हैं इंटीरियर की तरफ। डैशबोर्ड में भी काफ़ी चेंजेस कर दिए गए कंपनी ने इस ऑटो रिक्शा में। यहाँ पे ड्राइवर को बैक सपोर्ट भी दिया है ताकि थकान वगैरह जो है महसूस हो ना सके। यहाँ पे सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से एक फायर एक्सटिंग्विशर भी आपको देखने को मिलता है। गाड़ी का जो रिवर्स गियर है वो यहाँ दिया गया है। यहाँ पे बॉटल होल्डर भी मिलता है, यहाँ पे आप पानी की बॉटल भी रख सकते हैं। ब्रेक लीवर आपको यहाँ मिलेगा, ब्रेक ऑयल उसके बाजू में दिया है। और गाड़ी का जो हैंड ब्रेक है वो आप यहाँ देख सकते हैं। और दोस्तों ये जो सीट है वो भी काफ़ी कंफर्टेबल है और ये सीट आप ऊपर भी कर सकते हैं। ऊपर करने के बाद आपको स्पेयर व्हील जो है यहाँ पे मिलता है। गाड़ी का जो जैक है, स्टेपनी, स्पेयर व्हील या टूल किट वगैरह जो सामान है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पे एक बैटरी भी दी गई, देखिए सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छी बात, बैटरी जो है वो चोरी कर नहीं सकते, ये भी काफ़ी अच्छी बात मेरे को लगी। और ये सीट जो आप यहाँ पे लॉक भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अब चलते हैं अंदर की तरफ। यहाँ पर बहुत सारे चेंजेस कंपनी ने बी सिक्स फेज टू में दिए गए। स्पीकर का जो पोजीशन है वो चेंज कर दिया गया और डिज़ाइन भी काफ़ी बढ़िया मुझे लगा। और डैशबोर्ड जो आपको ड्यूअल टोन कलर में मिलता है, ब्लैक, यहाँ पे वाइपर मोटर मिलती है। यहाँ पर भी स्पीकर की पोजीशन दी गई। आप म्यूजिक सिस्टम अगर लगाते हो तो स्पीकर जो आप यहाँ लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर भी कुछ स्पेस मिलता है, यहाँ पे आप मोबाइल वगैरह कॉइन वगैरह भी रख सकते हैं। यहाँ पे आपको इस गाड़ी में चार गियर मिलते हैं, फर्स्ट, न्यूट्रल, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ, ऐसे चार गियर इस ऑटो रिक्शा में मिलते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ आए तो यहाँ पे गाड़ी का जो इग्निशन स्विच है आपको यहाँ दिया गया। यहाँ पे आप गाड़ी की की लगा के गाड़ी जो है वो स्टार्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक लॉकेबल ग्लो बॉक्स भी मिलता है, वो भी मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप गाड़ी की की लगा के कुछ इस प्रकार ओपन कर सकते हैं और यहाँ पे आप गाड़ी के डॉक्यूमेंट, यूज़र मैनुअल भी रख सकते हैं। डिसेंट ऐसा स्पेस जो आपको यहाँ पर भी मिलता है। उसके बाद स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर भी काफ़ी बढ़िया स्विचेस दिए गए हैं। यहाँ पे आपको हॉर्न का स्विच मिलता है, हेडलाइट ऑन ऑफ करना होगा तो आप यहाँ से कर सकते हैं, वाइपर ऑन करना होगा तो आप इस स्विच की मदद से कर सकते हैं। एक्सेलेटर लीवर की ग्रिप भी काफ़ी अच्छी दी गई है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप मोबाइल होल्डर भी आपको मिलता है, यहाँ पे आप कुछ इस प्रकार मोबाइल भी रख सकते हैं, ये भी कंपनी ने चेंज कर दिया गया है। और हैंडल बार के ऊपर भी काफ़ी changes B S six phase two में आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको दो स्विचेस मिलते हैं, लेफ्ट एंड राइट इंडिकेटर देना होगा तो आप यहाँ से दे सकते हैं। हेडलाइट का अपर डिपर का स्विच आपको यहाँ मिलता है। अगर आपको मोबाइल चार्ज करना होगा तो बारह वोल्ट का डीसी चार्जिंग सॉकेट मिलता है, यहाँ से आप अपना मोबाइल जो है वो चार्ज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे आने के बाद यहाँ पर भी बहुत सारे स्विचेस मिलते हैं। यहाँ पर आप हज़ार लाइट या पार्किंग लाइट का स्विच जो है आपको यहाँ से मिलता है, जो कि आप ऑन करते हो तो गाड़ी के जो चार इंडि गाड़ी के जो चारों इंडिकेटर है वो एट अ टाइम ब्लिंक भी होते। पेट्रोल से CNG या CNG से पेट्रोल पे अगर स्विच करना हो तो आप इस स्विच की मदद से पेट्रोल से CNG और CNG से पेट्रोल पे गाड़ी चला सकते हैं। उसके बाद दोस्तों डैशबोर्ड मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। यहाँ पे डुअल टोन में डैशबोर्ड मिलता है और डैशबोर्ड पूरा ही चेंज कर दिए कर दिया है कंपनी की तरफ से BS6 phase two में। यहाँ पे स्पीडोमीटर भी बढ़िया दिया गया है और सबसे बड़ा चेंज जो है आपको स्पीडोमीटर में मिलता है। पहले के मुकाबले स्पीडोमीटर काफ़ी अच्छा देगा। यहाँ पे भी थोड़े बहुत स्पेस भी मिलता है, यहाँ पे आप कॉइन वगैरह भी रख सकते हैं। स्पीडोमीटर देखा जाए तो यहाँ पे एनालॉग में स्पीडोमीटर मिलता है। किलोमीटर गाड़ी का कितना हुआ है आप यहाँ से देख सकते हैं। bajaj की बैजिंग आपको यहाँ मिलती है। पेट्रोल या CNG का फ्यूल गेज आपको यहाँ मिलता है। एक बार मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ। अगर आप स्टार्ट करते हैं स्पीडोमीटर तो आप कुछ इस प्रकार देख सकते हैं। यहाँ पे न्यूट्रल का इंडिकेटर देखने को मिलेगा। फ्यूल गेज जो है आपको इंडिकेशन पेट्रोल का, अभी गाड़ी जो है पेट्रोल के ऊपर है इसलिए आपको पेट्रोल का फ्यूल गेज इंडिकेशन आपको यहाँ मिलता है। यहाँ पे वार्निंग इंडिकेटर्स ऊपर की तरफ मिलते हैं, इंजन चेक लाइट, बैटरी का इंडिकेशन, ऐसे बहुत सारे वार्निंग इंडिकेटर्स आपको ऊपर की तरफ मिलते हैं। अगर आप CNG पे स्विच करते हो तो CNG का गेज जो आपको यहाँ मिलता है, ताकि आप देख सकते हो और समझ सकते हैं कि आ, आपके गाड़ी में CNG गैस जो है वो सिलेंडर में कितना बचा है, आप कुछ इस प्रकार देख सकते हैं। और आगे का व्यू आपको कुछ इस प्रकार मिलता है गाड़ी चलाते समय। और ओवरऑल इंटीरियर मुझे काफ़ी बढ़िया लगा और डैशबोर्ड भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और ये बहुत ही अच्छा चेंज जो है कंपनी ने bajaj re compact में BS6 phase two में किया है। ऊपर की तरफ आए तो यहाँ पे आपको एक लाइट भी मिलता है जो कि रात के समय काफ़ी अच्छा मदद भी होता है। और ओवरऑल इंटीरियर इस गाड़ी का मुझे कुछ इस प्रकार देखने और ओवरऑल इंटीरियर कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलता है। दोस्तों अब चलते हैं गाड़ी की कीमत की तरफ। इस गाड़ी का ऑन रोड कीमत कितना है वो भी हम अब देखते हैं।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने देखा bajaj कंपनी की तरफ से आने वाली Bajaj R E compact B S six phase two में लॉन्च की थी और इस गाड़ी के अंदर कौन कौन से अपडेट या फीचर दिए गए, इंजन स्पेसिफिकेशन क्या है, ऐसी सभी जानकारी जो है आज की वीडियो में हमने हिंदी में देखे। गाड़ी में फीचर भी काफ़ी अच्छे और अपडेट दिए और गाड़ी का इंटीरियर डैशबोर्ड भी काफ़ी अच्छा चेंज कर दिया है, स्पीडोमीटर भी चेंज कर दिया है। बहुत सारे फीचर कंपनी ने B S six phase two में इस गाड़ी में दिए गए। और इस गाड़ी की ऑन रोड कीमत पिंपरी चिंचवड एरिया और पीसीएमसी और पुणे एरिया में की कीमत जो है इस गाड़ी की two lakh fifty seven thousand two seventy three rupees इतनी है। और तो इस वीडियो में ये जो मैंने कीमत बताई है two lakh fifty seven thousand two seventy three rupees, अगर ये वीडियो आप कुछ दिनों के बाद देखते हो तो कीमत बदल भी सकती है या आपके शहर में कुछ अलग भी हो सकती है। तो आप अपने bajaj के थ्री व्हीलर शोरूम में जाके इंक्वायरी इस गाड़ी के बारे में कर सकते हैं। अगर आपको पुणे या पिंपरी चिंचवड एरिया में से ये गाड़ी खरीदनी होगी, टेस्ट ड्राइव लेनी होगी, तो आप Laxmi Bajaj showroom Wakad Pune इस शोरूम को विजिट जरूर से कर सकते हैं। शोरूम के सभी contact details address description box में दिया गया है, तो आप जरूर से कॉन्टैक्ट कीजिए।
टेस्ट ड्राइव लीजिए गाड़ी का और गाड़ी शोरूम में आके देख भी सकते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको bajaj re compact का कैसे लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं और मुझे आप इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मुझे इस गाड़ी के बारे में क्वेश्चन भी कर सकते हैं, तो आप इंस्टाग्राम पे ज़रूर से फॉलो कीजिए। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई। और चैनल पे अभी तक नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करके रखिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और वीडियो को जरूर लाइक या शेयर भी कर सकते हैं, कमेंट करके जरूर बताइएगा आज का ये वीडियो आपको कैसे लगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में अगली गाड़ी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।